मैं हूँ एडोकेट राहूल मैं शौर आज की वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे उस में प्रश्म के बारे में जो न्याले आप से पूछेगी मानिने न्याइधीश मोज़े आप से पूछेंगे जब आप FIR क्वेशिंग में अपने मैटर की क्वेशिंग के लिए आने के लिए क्या आपके पास उस तरीके के साख्षुपलब्द हैं क्या आपका ऐस क्वेशिबल है या नहीं क्वेशल है दो महत्तपूर प्रशन क्या है उसको मैं आपको बताता हूँ लेकिन उससे पहले हर वार की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए है या पहली बार आ रहा है या भी तक आप लोगों नहीं से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइ से है देखे जैसे ही मैं कहता हूँ 376 के मैटर में या किसी अन्य मामले में आपके खिलाफ किसी प्रकार की FIR रेजिस्टर हो गई अब क्योंकि आप माल लिजे स्टूडेंट है आपका पूरा का पूरा केरियर पड़ा हुआ है आपको नोकरी करनी है आगे बहुत सारे काम क कर देती है तो ऐसी कंडिशन में हमेशा मैंने कहा है कि जब भी जूटी FIR रेजिस्टर हो आप कोड आईए क्वेशिंग के लिए और क्वेशिंग का बिकल्प बिल्कुल आपके पास हमेशा उपलब्द है डिस्क्रीशन ऑफ तो कोड तो बिल्कुल है ये हर वेक्ति का आप कहेंगे कि आपके खिलाफ किसी पार्टी ने जूटा मुकदमा रेजिस्टर करा दिया है तो कोड आख से पूचेगी कि आखिरकार किसी पार्टी ने आप ही के खिलाफ जूटा मुकदमा क्यों रेजिस्टर करा दिया किसी वेक्ति ने आप ही को क्यों चुना जूटा म boyfriend रहे, initial stage पर आप लोगों के बीच में किसी प्रकार का वादा नहीं रहा, शादी का दोनों लोग आपस में सहमती से consensual sexual relationship बनाते रहे, या कुछ reason रहा, जिसकी वज़े से दोनों लोग अलग हो गए, अब आपकी नौकरी लग गई है, आपसे वो शादी कर लेना चाहती है, जब वर्दस्ती क्योंकि settle होना चाहती है, वो आपके ऊपर इसलिए मुकदमा लिखा सकती है, ताकि आप उनके pressure में आके उनसे शादी कर लो, उनकी life set कर दो, उनकी नहीं लगी, यह हो सकता है, आप जब initial stage पर girlfriend, boyfriend रहें, आपने उनको मोटा पैसा दे रखा हो, आप उस पैसे की recovery करना चाहते हो, वापस पैसे मांग रहे हो, अब वो महिला क्योंकि उन्होंने आयाशी में पैसे उड़ा दिये, इधर उदर make-up, lipstick, लाली खरीट डाली, आपका पूरा पैसा उड़ा दिया, अब पैसा आप वापस लेना चाह रहे हो, उन्होंने आपके पैसे वापस नहीं करने, इसलिए उन्होंने आपके खिलाफ F.I.R. लिखा दी, ताकि आपसे पैसा, आप उनसे पैसा ना ले सको कि 376 को आज की डेट में केवल और केवल हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जो भी, जिस भी section में x, y, red जूटे मुकद में लिखा रहे हैं, उस condition में, आप के विरुध हो जो है, मुकद में लिखा रहे हैं, त प्रोपर्टी का विवाद होता है, मेर का विवाद होता है, आप लोगों का खेत का dispute चल रहा है, तो आज की डेट में एक सिस्टम ये भी हो गया है, कि आप जो है, पार्टी का इस्तेमाल करती, 376 के मुकदमों का आज कल बहुत भाइंकर तरीके से यूज करती हैं, ताकि य दूसरे को मुकदमे में फसाय जा सके, कैसे फसाय जा सके, आप का जैसे प्रोपर्टी का विवाद चल रहा है, आप कोई मैटर सिविल डिस्पूट चल रहा है, वो डिस्पूट आप जीतने वाले हैं, अब वो उस कंडिशन में आपके विरुद्ध मुकदमा रिजिस्टर पहले प्रशन का उस पर आपको मिलगे होगा, कि आखिरकार आप ही क्यों, आप ही के उपर कोई पार्टी 376 जैसी संगी अंधारा में जूटे मुकदमे क्यों रिजिस्टर कराएगी, अब दूसरा भाग आते हैं, वीडियो के दूसरे प्रशन की तरफ आते हैं, कि अगर आ ऐसी कंडीशन में क्या आपने उसके खिलाफ कोई कंप्लेंट करी, क्या किसी अप्रोप्रियेट अथॉरिटी को शिकायती पत्र भेजा, आपने उसकी शिकायत किसी सक्षम अधिकारी से करी, अगर आपने सक्षम अधिकारी को उसकी सूचना नहीं दी, तो हम कैसे मालने जूटा मुकदमा रेजिस्टर करा सकता है इसलिए जब भी आपको लगे भाय की कोई वक्ति आपके विरुद्ध जूटा मुकदमा रेजिस्टर करा सकता है तो आप सक्षम अधिकारियों को इमीडियेट बेसेस पर सूचित करिए ताकि उसपर कारवाई करी जाए या कारवाई नहीं भी करी जाए तो कम से कम आपके विरुध्ध आपके पास एक एक विरुद्ध सिकायत कर रखी Heart is आपके विरोदजूटा मुकदमा रेजिश्टर करा सकते हैं कोर्ड को यह बताना पड़ेगा कि आपने इनीशियल लेवल पर कारवाई करने की कोशिश करी लेकिन कोई कारवाई नहीं करी एक बहुत अच्छी से सूकती है कि लॉहेर्ज दोज दोज हूर विजिलेंट विधी स्टूडेंट हो मुकदमा रेजिस्टर हो गया बेल में चलेगा कैरियर चौपट हो गया सालो साल मुकदमा चलेगा बीसियो साल मुकदमा चलेगा और आपको कुछ होना नहीं है कैरियर चौपट हो जाएगा इसलिए इमेडियेट कोईशिंग आना जरूरी है ताकि अपनी प्रोटेक्शन आप इंसे और कर सके उमीद है यह जानकारी समझ आई है पुसंद आई है अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा साथी साथ एक हमबल इक वे स्टोर है अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते है लखनो दिल्ली अलहबाद में तो अपनी अपॉइंट्मेंट शेडियूल कराकर मिल सकते हैं नमबर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा थांक्यू सूमत जैहिद